Noise combat, ये noise का पहला gaming neckband है। और वैसे आज की डेट में हर कंपनी टीडब्ल्यूएस पे फोकस कर रही है कि टीडब्ल्यूएस, गेमिंग टीडब्ल्यूएस, म्यूजिक के लिए हो गए और लाइटों वाले हो गए, बिना लाइटों वाले हो गए, बट noise लेके आया है gaming neckband. और गेमिंग किस लिए? क्योंकि भाई साहब लाइटें लगी हैं इसके अंदर, आरजीबी नहीं है, सिंगल लाइट है, बट लाइट है। लाइट है is equals to gaming, ज्यादा एफपीएस और लेटेंसी। और मैं आपको बताऊं पर्सनली मुझे नेक बैंड पसंद है। नेक बैंड जैसे हमारे कॉलर पे आ जाते हैं तो कोई गिरने विरने की टेंशन नहीं होती। ये रहा हमारा noise का बॉक्स, ये हमारा नेक बैंड निकल गया, एक type A to type C cable, extra ear tips, एक यूजर मैनुअल, एक वारंटी कार्ड, और जो हमारे noise के स्टिकर्स वगैरह निकलते हैं वो चिपका लेना छाती वाती पे, आ, सीने पे, मर्दों का सीना होता है। <laughs> ये मुझे किसी ने कमेंट में बताया था। तो ये रहा हमारा नेक बैंड। पहली लुक में अगर आपको बताऊं प्रॉपर गेमिंग लुक दिया है इन्होंने इसके ऊपर। ऑब्वियसली gaming neckband है, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे कट्स वगैरह बने हुए गेमिंग टाइप के, थोड़ा यहाँ पे ऐसे गेमिंग टाइप का डिजाइन दिया है। और ओवरऑल जो इसकी बिल्ड है प्लास्टिक की है, बट प्लास्टिक की क्वालिटी यहाँ पे मतलब काफी अच्छी यूज की है। और बीच में हमारा यहाँ पे रबर यूज किया है, जैसे यूजुअली दूसरे बैंड्स में ना यहाँ प्लास्टिक यूज करते हैं, ये प्रॉपरली रबर है। जितना मर्जी आप इसको मोड़ लो तोड़ लो कोई दिक्कत नहीं है, ये टूटने नहीं वाला, आप देख सकते हो यहाँ पे। और बात आती है मिडल वायर की, वायर की क्वालिटी बहुत बढ़िया है। ऐसे सिंपल टाइप की इसके अंदर रबर नहीं यूज की हुई है, आप देख सकते हो थोड़ा सा टेक्सचर बना हुआ है इसके ऊपर अगर आप गौर से देखोगे। अब जरा इसका कंफर्ट देख लेते हैं कि कंफर्ट कैसा है। ये डला, हम्म, कंफर्ट सही है। और बात आती है वेट की, वेट कर ही लेते हैं, नेक बैंड में वेट बहुत मैटर करता है। तो यहाँ पे जो हमारा वेट है वो अप्रॉक्सीमेटली 45 ग्राम्स है, तो कुछ इतना ज्यादा नहीं है, पहन के कुछ भारी नहीं लगता। आराम से अगर आपको नई गाने सुनने लटकाओ भागो फिरो इधर उधर, क्योंकि गेमिंग में लंबे आवर्स तक हम यूज करते हैं तो उसके लिए लाइट वेट होना जरूरी है। तो अब इसके की फीचर्स की बात कर लेते हैं। ब्लूटूथ वर्जन 5.0 हमारे को इसके अंदर मिलता है, I P X five certified है, तो अगर आप जिम जाते हो थोड़ा बहुत स्वेट वगैरह हो जाता है, या अगर आप बारिश में थोड़े बहुत भीग जाते हो तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली। और इसके अंदर हमारे को डुअल पेयरिंग भी मिलती है, तो ये हमने एक फोन से पेयर कर लिए, उसके बाद हमारे को इसका ब्लूटूथ ऑफ करना है जिससे हमने पहले पेयर किया था, और उसके बाद हमारे को दूसरे फोन से पेयर कर लेना है। तो ये हमारे इससे भी पेयर हो गए हैं। अब हम इसका ब्लूटूथ ऑन कर देंगे और ये हमारे इससे भी पेयर हो चुके हैं। तो डुअल पेयरिंग में क्या रहता है, आप इस फोन पे कॉल आएगी या कोई भी गाना प्ले पॉज करते हो तो ये हमारे इस वाले फोन से चलेंगे, और अगर आप दूसरे फोन पे शिफ्ट करना चाहते हो, एक में पॉज करो दूसरे में प्ले करो, कोई शिफ्टिंग का कोई चक्कर नहीं रहता, इंस्टेंटली चल जाते हैं। तो जैसे कि हमारे गेमिंग वाले टीडब्ल्यूएस हैं, माइक बहुत मैटर करता है, क्योंकि गेमिंग में आपके सामने वालों को बढ़िया आवाज जा रही है, बेकार जा रहा है, आपको स्मोक मार वो फ्रैग मार देगा तो रल जाओगे ना आप, तो इसलिए माइक बहुत ज्यादा मैटर करता है। इसके अंदर हमारे को ई एन सी फीचर मिलता है विद डुअल माइक, दो माइक लगे हुए हैं। वैसे बात क्यों कर रहा हूँ मैं इसके बारे में, माइक टेस्ट सुनो ना आप।
तो अब जो आवाज़ सुन रहे हो वो इन नेकबैंड से रिकॉर्ड हो रही है, और ये जो आवाज़ है मैं अपने लैपटॉप पे रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ठीक है। तो कुछ ऐसी माइक की क्वालिटी है जो कॉलिंग के टाइम पे आपके सामने वाले को बाबू सोना को सुनाई देगी, और आपके दोस्तों यारों को जो कहेंगे एनिमीज अहेड।
सो जो माइक की क्वालिटी है वो ठीक ठीक है, मतलब डिसेंट कहेंगे। बाकी आपको कैसे लगी आप कमेंट में बताना। अब बात कर लेते हैं बैटरी और चार्जिंग के बारे में। इसके अंदर हमारे को फास्ट चार्जिंग मिलती है। अगर आप 8 मिनट्स चार्ज करोगे तो 8 आवर्स का बैकअप आपको दे देगा, ऑन द गो यूज करने के लिए बहुत सही है। और 100% जो चार्जिंग टाइम है तो 40 मिनट्स का है, 40 मिनट्स लगेंगे इसको फुल चार्ज होने में। और म्यूजिक मोड पे अगर आप इसका बैटरी बैकअप देखोगे तो 25 आवर्स का बैकअप देगा ऑन 70% वॉल्यूम। और गेम मोड पे अगर आप खेलते हो तो 12 आवर्स का बैकअप देगा ऑन 70% वॉल्यूम। और यूजुअली ज्यादातर लोग 70 टू 90% में ही सुनते हैं, 100% बहुत ज्यादा लाउड हो जाता है। तो जब वॉल्यूम की बात हो ही रही है, म्यूजिक सुन के देख लेते हैं। म्यूजिक एक्सपीरियंस आपसे शेयर करता हूँ, मतलब अभी सुनूंगा, बस अभी अभी बताता हूँ आपको कि कैसी साउंड क्वालिटी है। और हाँ, इसके अंदर टेन एम एम के ड्राइवर्स हैं। मैंने है अमन, मैंने सच में कच्चा बादाम सुन लिया। तो sound quality yes, treble rich है, अच्छी ट्रेबल है, क्योंकि gaming Neckband है, मुझे ट्रेबल से ज्यादा उम्मीद थी। ट्रेबल में कोई इशू नहीं है, लाउडनेस भी अच्छी है, बेस इसके अंदर स्मूथ टाइप का है, ज्यादा पंची बेस नहीं मिलेगा, जैसे एकदम तगड़ा होता ना बूमबास्टिक हिसाब किताब, वो नहीं है। तो बेस से ज्यादा उम्मीद मत रखना। गेमिंग के हिसाब से है, लाइक मूवीज देखनी है या आपको पॉडकास्ट वगैरह सुनते हो, अपना मध्यम गाने सुनते हो, उसके लिए बहुत सही है। अब जरा बात कर लेते हैं गेमिंग परफॉर्मेंस के बारे में। और गेमिंग के बारे में आपको बताऊं, इसके अंदर हमारे को गेम मोड मिलता है और गेम मोड बड़ा इंटरेस्टिंग है। इसके अंदर हमारे को डेडिकेटेड गेम मोड का बटन मिलता है। जैसे हम इसको प्रेस करते हैं ना, हमारा गेम मोड एक्टिवेट हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो noise के लोगों में भी ब्लू कलर की लाइट जलनी शुरू हो गई है, और इधर जो हमारा noise लिखा है ये भी हमारा ब्रीदिंग इफेक्ट में जलना शुरू हो गया है, और जो हमारे टी डब्ल्यू एस है ये भी ब्लू कलर के ब्रीदिंग लाइट में चले गए हैं। जो लुक्स है ना इसकी, जो ये जो गेमिंग मोड की लुक्स हैं भाई, ये बहुत बढ़िया है, मतलब इसने तो मेरा दिल जीत लिया एकदम से ही। तो भाई मैंने इसके अंदर खेला बीजीएमआई, लेटेंसी में कोई इशू नहीं है, स्टीरियो सेपरेशन अच्छा है, लेफ्ट राइट्स में कोई इशू नहीं होता। जैसे कि मैंने आपको बताया था ट्रेबल ज्यादा है, तो ट्रेबल ज्यादा होने की वजह से जो क्लैरिटी आती है ना हमारे को फुटस्टेप्स वगैरह सुनने होते हैं या फिर कोई भी गन शॉट्स वगैरह, उसका बेनिफिट आपको इसके अंदर मिलेगा। तो गेमिंग के मामले से कोई दिक्कत नहीं है। और हाँ, 45 मिली सेकंड लेटेंसी के साथ आता है। वैसे मैंने एक लेटेंसी टेस्ट भी किया, एक बार आप उस पर नजर मार लो। तो यही था इसका पूरा रिव्यू noise combat का gaming Neckband. चौदह सौ निन्यानवे रुपए का है, फोर्टीन नाइनटी नाइन, और noise का पहला नेक बैंड है गेमिंग वाला। <laughs> तो अगर आपको बाय करना हो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप चेकआउट कर सकते हो। और ये फोर्टीन नाइनटी नाइन लॉन्च प्राइस है इसका, माइट भी बाद में चेंज होगा या नहीं होगा इसकी पूरी इंफॉर्मेशन नहीं है मेरे पास। तो ओवरऑल कंक्लूजन के बारे में यही कहूंगा कि 45 मिली सेकंड है, अच्छा है, मतलब गेमिंग के मामले में कोई दिक्कत नहीं होने वाली। बेस इसके अंदर स्मूथ टाइप की है, पंची बेस नहीं है, ट्रेबल अच्छा है, लाउडनेस अच्छी है, ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी भी अच्छी है। बाकी अगर आपको गेमिंग हेडफोन लेने हैं, गेमिंग टीडब्ल्यूएस लेना है, काफी सारे रिव्यूज हमारे चैनल पे, आप चेकआउट कर सकते हो। इसको कंसिडर करना, इसको भी कंसिडर कर सकते हो। तो बस यही था आज के लिए, मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।